So guys welcome back to another video तो आस्ता गिल को तो आप सभी जानते होगे उनके बाच्चा के साथ बहुत सारे गाने आपने सुने ही होगे तो आस्ता का अभी एक नया गाना आया है जिसका नाम है बल्मा जिसको लेकर आप मेंसे कुछ लोग मुझे मेसेज कर रहे थे कि ये गाना योयो हनी सिंग पाजी के साया जी सौंग से कौपी है तो पहले आप बल्मा सौंग और साया जी दोनों ही सौंग की बीट सुन लो इसे सुनने के बाद आप मेंसे 90% लोगों को बीट बिल्कुल सेम लग रही होगी इसके पीछे का रीजन है ब्राजीलियन बीट जो की हनी पाजी ने अपने साया जी सौंग में भी यूज करी थी जिसके बाद मिलिन गाबा ने भी सेम काइंड ऑफ बीट अपने शांती सौंग में यूज करी थी और आस्तागिल के बलमा सॉंग में भी सिमिलर बीट यूज हुई है तो पूरा सॉंग तो आप कौपी नहीं कह सकते हैं लेकिन काफी हद तक सैयाजी सॉंग को कौपी करने की कोशिश की है क्योंकि सैयाजी और बलमा का मतलब सेम होता है उपर से बीट भी ब्राजिलियन यूज करी है जो कि सैयाजी सॉंग में भी यूज हुई थी तो ये कह सकते हैं कि बलमा सॉंग को सैयाजी सॉंग जैसा बनाने की कोशिश की थी खैर आपका इस पर क्या सोचना है मुझे कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हो इसके अलावा योयो हनी सिंग पाजी एंड लिलपंप के कैसनोवा सॉंग से भी एक अपडेट सामने आ रही है तो इस गाने का 24 जुलाई को ग्रैंड लॉंच होने वाला है दुबई फेस्टिवल सिटी मॉल में जैसे कि आप सामने देख सकते हो ये शो दुबई के हिसाब से 7.5 बजे तो इंडिया के हिसाब से 9 बजे शुरू हो जाएगा तो बहुती जादा खतरनाक प्रमोशन होने वाला है इस गाने का आप लोग कितने एक्साइटर हो जरा कॉमेंट सेक्शन में बताओ बाकी मिलते नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बबाई